नमस्ते friends, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम कंप्लीट करेंगे 24 नवंबर 2020 के सभी best current affairs question with point to point section. सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। आपका आज का क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य सरकार ने इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना प्रारंभ की है? और रोज की तरह ही आपको क्वेश्चन का आंसर वीडियो के लास्ट में मिलेगा और आप लोगों में से किसी को पता है तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट करके बताइए। पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में कितने एशियाई प्रशांत देशों ने क्षेत्रीय बृहद आर्थिक भागीदारी आरसीईपी, इंग्लिश में क्या बोलेंगे, रीजनल कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप समझौते के रूप में दुनिया के सबसे बड़े मुक्त व्यापार संधि पर हस्ताक्षर किए हैं? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा पंद्रह। देखिए दस आसियान कंट्रीज, जो आसियान क्या है, संगठन है, Asian nation south east organisation, ASEAN के दस सदस्य हैं इसमें, और प्लस है आपका China, Japan, South Korea, Australia और न्यूजीलैंड। तो ये टोटल कितने हो गए, पंद्रह देश हो गए आपके। ठीक है, तो यहाँ पर से आपको एक और चीज़ याद रखनी है कि चाइना, जापान और साउथ कोरिया पहली बार क्षेत्रीय स्तर पर द्विपक्षीय स्तर पर द्विपक्षीय जो व्यापार है उसमें कमी लाने के लिए, मतलब क्या होगा आरसीईपी समझौते को करने पर, तो ये जो देश हैं, ठीक है, आरसीईपी समझौते के तहत इन देशों में मुक्त व्यापार समझौता किया गया, पूरी तरीके से फ्री होगा ट्रेड। तो इसमें प्रोडक्ट और सर्विस जो होंगी उनकी ये सभी देश जो पंद्रह मेंबर देश हैं इनमें बिल्कुल फ्री ट्रेड होगा, फ्री व्यापार होगा। भारत ने इस पर हस्ताक्षर नहीं किए हैं क्योंकि देखिए भारत अच्छे से जानता था कि चाइना, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, जापान के प्रोडक्ट भारतीय मार्केट में भरे पड़े रहेंगे और भारतीय प्रोडक्ट क्या होंगे, इनकी इस फ्री व्यापार ट्रेड का फायदा नहीं उठा पाएंगे। ठीक है, और इसमें जो टैरिफ लग रहा था, ठीक है, भारत ने डिमांड की थी कि वो 2013 में जो टैरिफ रेट थे उससे लगाया जाए, जबकि इस समझौते के तहत 2019 के जो टैरिफ रेट है उस पर काम किया गया। तो भारत के जो मुद्दे थे उन्हें इस समझौते में शामिल नहीं किया गया, इसलिए भारत ने आरसीईपी समझौते को साइन नहीं किया है। ओके, तो भारत के बिना ही ये दुनिया का सबसे बड़ा फ्री ट्रेड समूह जो समझौता है वो संपन्न हो गया है। इस समझौते पर आरसीईपी बृहद क्षेत्रीय बृहद आर्थिक भागीदारी 2013 से इस पर समझौता मतलब साइन करना प्रारंभ किया था और 2020 में ये समझौता अब पूर्ण रूप से आ चुका है, तो आप इसे ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में सिम्बेक्स 2020 अभ्यास भारत और निम्न में से किस देश के मध्य प्रारंभ हुआ है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा किसके बीच, भारत और सिंगापुर के बीच में। ठीक है, तो ये Singapore India maritime bilateral exercise है। ओके, भारत और भारत और सिंगापुर के मध्य कहाँ हो रहा है इसका आयोजन? तो इसका आयोजन हो रहा है अंडमान सागर में। और ये जो सिम्बेक्स युद्ध अभ्यास है इसका सत्ताईसवां संस्करण है। कौन सा संस्करण है? सिम्बेक्स अभ्यास का सत्ताईसवां संस्करण है। देखिए कल भी हमने देखा था एक अभ्यास कौन सा? सिटमैक्स, ठीक है, सिटमैक्स। सिटमैक्स में क्या क्या कौन कौन सी कंट्रीज थी? तो सिटमैक्स में था आपका सिंगापुर, थाईलैंड, इंडिया और मैरीटाइम एक्सरसाइज, ठीक है। तो सिटमैक्स भारत, थाईलैंड और श्रीलंका, सिंगापुर के मध्य हो रहा था और ये भी कहाँ हुआ है? अंडमान निकोबार में ही हुआ है। तो जो सिम्बेक्स एक्सरसाइज है ये दो दिन चलेगी, तेईस से पच्चीस अक्टूबर तक, ठीक है। तेईस नवंबर से ये प्रारंभ हुआ है और पच्चीस अक्टूबर तक ये चलेगा। तो ये आपको याद रखना है भारत और सिंगापुर के मध्य। हाल ही में इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी world wide cost of living index 2020 में शीर्ष पर कौन रहा है? तो राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी, ठीक है। हांगकांग कंट्रीज जो भी चाइना में है तो ये हांगकांग, पेरिस, फ्रांस की कैपिटल पेरिस और स्विट्जरलैंड का शहर ज्यूरिख, ये तीनों ही टॉपर रहे हैं इक्वली इस लिस्ट में कॉस्ट ऑफ लिविंग। मतलब इसमें क्या किया गया था, इसमें इन सभी शहरों में विश्व स्तर पर 138 वस्तुओं के प्राइस के आधार पर कि वस्तुओं का प्राइस कितना क्या है, ठीक है, उसके आधार पर ये लिस्ट तैयार की गई। और इसमें टॉप पर क्या रहे, ये तीनों ही रहे। इसमें टॉप पर हमारे भारत में कोई भी कंट्रीज का नहीं रहा। और सबसे लास्ट पर कौन सी रही, 133 शहरों में, ठीक है, 133 शहरों में थ्री टॉपर तो ये रहे हांगकांग, पेरिस और ज्यूरिख। और तैंतीसवें स्थान पर कौन रहा, 133वें स्थान पर तो ये रहा है सीरिया की कैपिटल दमिश्क। क्या रही है? सीरिया की कैपिटल दमिश्क रही है। तो ये आप याद रखेंगे कौन जारी करता है cost, world wide cost of living index, तो याद रखिएगा इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट करती है इसको जारी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट का, तो ये है लंदन यूके में, लंदन यूके। तो ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं हम, हाल ही में किसे आदित्य विक्रम बिरला कला शिखर पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर होगा नसीरुद्दीन शाह को। नसीरुद्दीन शाह को कला के क्षेत्र में इनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए आदित्य विक्रम बिरला कला शिखर पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया। ये हैं आदित्य बिरला विक्रम, ठीक है, जिनके ऊपर क्या था, 50 पैसे का डाक टिकट जारी किया गया था, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे। अदर ऑप्शंस को हम देख लेते हैं। यहाँ पर इदा, इरावती कर्णिक और नील चौधरी, इन दोनों को भी क्या मिला है, नाट्य शास्त्र के क्षेत्र में क्या मिला है, आदित्य विक्रम बिरला कला किरण पुरस्कार। सिर्फ कला शिखर और कला किरण शब्दों का अंतर है, ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। क्या मिला है, आदित्य विक्रम बिरला कला किरण पुरस्कार मिला है इन्हें रंगमंच के क्षेत्र में। और स्टुअर्ट डगलस स्टुअर्ट, इन्हें तो आप बहुत अच्छे से याद रखिएगा क्योंकि ये बहुत I very very I M P question है।
2020 के बुकर पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया और इनकी क्या है बुक का नाम, जो उपन्यास है इनका, स्विगी बैन, स्विगी बैन, ठीक है। और आप मुझे बताएंगे अब कि अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2020 सबसे कम उम्र में जीतने वाली महिला का क्या नाम है। ओके, 2020 का अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार, और उनकी बुक को भी बताइएगा क्योंकि मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को याद होगा। नेक्स्ट देखते हैं, गाली रंगू नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो राइट आंसर होगा शेख खाजा हुसैन ने। किसने लिखी है? शेख खाजा हुसैन ने। देखिए जो शेख खाजा हुसैन है, हाल ही में इनका क्या हुआ है, निधन हो गया है। ये तेलुगु भाषा के कवि थे। किस भाषा के? तेलुगु भाषा के कवि, पत्रकार, पटकथा लेखक, ठीक है। इन्हें केंद्रीय साहित्य अकादमी के द्वारा साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। किस रचना के लिए? तो गाली रंगू इनकी जो रचना थी तेलुगु भाषा में, उसके लिए इन्हें सम्मानित किया गया था। और जो शेख खाजा हुसैन है, ये देवी देवी प्रिया के नाम से प्रसिद्ध हैं। किस नाम से प्रसिद्ध हैं भैया? कला के क्षेत्र में देवी प्रिया के नाम से प्रसिद्ध हैं। किस राज्य से संबंधित है? तो ये आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले के ताड़ीकोंडा से हैं। आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले के ताड़ीकोंडा से हैं, ठीक है। इनका जन्म वहीं हुआ था, तो आप इन्हें याद रखेंगे। और इन्हें जो केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार था ये 2017 में मिला था। किस रचना के लिए? गाली रंगू के लिए। तो ये भी आप याद रखेंगे। ओके, बाकी अदर ऑप्शंस को हम देख लेते हैं। चित्रा बनर्जी, दिवाकरुणी, इन्होंने कौन सी बुक लिखी थी? The last queen, the last queen. Okay, Gulzar, इनकी आत्मकथा और बायोग्राफी आई थी बोस्कियाना, जो इनके मुंबई स्थित घर के नाम पर ही। और ये क्वेश्चन आप देखिएगा किसी ना किसी एग्जाम में आपको जरूर देखने को मिलेगा, बोस्कियाना। तमाल बंदोपाध्याय, जो तमाल बंदोपाध्याय है, इनकी बुक आई थी अभी Pandemonium the great Indian banking tragedy. Okay, तो ये भी आप याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में निम्न में से किसे लाल बहादुर शास्त्री पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? तो हमारे देश के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी के द्वारा सुधा मूर्ति, जो इन्फोसिस फाउंडेशन की अध्यक्ष हैं, और इन्हें 2020 में ग्राम बंधु मित्र पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया, और इन्हें ही लाल बहादुर शास्त्री पुरस्कार इनके द्वारा किए जाने वाले सामाजिक कार्यों के लिए दिया गया है। किसे? इन्फोसिस फाउंडेशन के अध्यक्ष हैं सुधा मूर्ति। और ये जो लाल बहादुर शास्त्री, ये इक्कीसवां संस्करण है इस पुरस्कार का। कौन सा? इक्कीसवां, ठीक है। तो ये भी आप याद रखेंगे, 21 नवंबर 2020 को इन्हें सम्मानित किया गया है सुधा मूर्ति को। अदर ऑप्शंस को हम देख लेते हैं। पॉल जाचेरिया, पॉल जाचेरिया को एजुथ चंद पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये मलयालम लेखक हैं, मलयालम भाषा के लेखक है कौन? पॉल जाचेरिया, एजुथ चंद पुरस्कार। हरिहरन, हरिहरन को केरल सरकार के द्वारा जे सी डेनियल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये मलयालम फिल्म निर्माता है। कौन? हरिहरन। और एस हरेश, इन्हें जे सी बी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये भी मलयालम भाषा के लेखक हैं। तो ये सभी को आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
हाल ही में किस राज्य के गवर्नर ने इसरो के अध्यक्ष को डॉक्टर ऑफ साइंस की उपाधि से सम्मानित किया? तो राइट आंसर होगा कर्नाटक के जो राज्यपाल है कौन? वजुभाई बाला, उनके द्वारा जो इसरो के अध्यक्ष हैं, कौन है इसरो के अध्यक्ष? के सिवान। के सिवान को डॉक्टर ऑफ साइंस की उपाधि से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। इन्हें जो के सिवान है, इन्हें कर्नाटक की विश्वेश्वरैया प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय ने डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया है। और ये उपाधि किसने दी है? वहाँ के राज्यपाल वजुभाई बाला के द्वारा इन्हें दी गई है। अब देखिए कर्नाटक को तो हम हर दिन ही जब आता है क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, आज हम बात करेंगे इसरो की। ओके, तो ये इसरो का फुल फॉर्म क्या होता है? Indian Space Research Organisation. Indian Space Research Organisation स्थापना हुई थी 1969 में। मुख्यालय आपको मिलेगा बेंगलुरु में और वर्तमान में चेयरमैन कौन है? के सिवान है। और इन्हें रॉकेट मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। रॉकेट मैन ऑफ इंडिया कौन है? के सिवान कहलाते हैं। ठीक है, इन्हें वॉन कर्मन अवार्ड 2020 से भी सम्मानित किया गया है। और अब आपको याद रखना है, इन्हें डॉक्टर ऑफ साइंस अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। इसरो का मोटो क्या है? Space technology in service of humankind. Bharat का प्रथम उपग्रह कौन सा था? आर्यभट्ट था। उत्तरी ध्रुव पर भारत का प्रथम अनुसंधान केंद्र कौन सा बना है? तो हिमाद्री बना है। प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? तो राकेश शर्मा थे। तो ये इतने पॉइंट आप इसरो से याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से भारत किस वर्ष जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा भारत मेजबानी करेगा 2023 में। देखिए आप लोगों ने पढ़कर रखा होगा पहले से कि 2022, तो देखिए अभी जो 2019 में क्या हुआ था, जापान के ओसाका में, जापान के ओसाका में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की बैठक हुई थी। तब उस समय यह घोषणा की गई थी कि 2022 में जो जी ट्वेंटी सम्मेलन है उसकी मेजबानी भारत द्वारा की जाएगी। लेकिन अभी जब 2020 में इसकी बैठक कहाँ हुई है? 2020 में सऊदी अरब में हुई है, सऊदी अरब के रियाद में। ओके, कैपिटल है जो रियाद में, वहां पर 2020 में सऊदी अरब में हुई है। तो यहाँ पर हमारी तरफ से किसने इसको रिप्रेजेंट किया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअली इसमें भाग लिया सऊदी अरब 2020 में। ओके, अब 2021 में इसका आयोजन कहाँ होगा? तो 2021 में इसका आयोजन होगा इटली में। 2021 में इटली में। 2022 में जो हमें पहले मिला था जापान के ओसाका में, अब उसे चेंज कर दिया है। 2022 में कौन संभालेगा? इंडोनेशिया इसकी मेजबानी करेगा। और 2023 में करेगा भारत। 2023 में कौन करेगा? भारत करेगा इसकी मेजबानी। और 2024 में करेगा ब्राजील। ओके, तो अब आपको क्या याद रखना है, भारत में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन कब होगा? 2023 में होगा। ओके, जो ये जी ट्वेंटी समूह है ये विश्व की 20 बड़ी अर्थव्यवस्थाओं का ग्रुप है। जी का मतलब क्या होता है? ग्रुप। ओके, तो बड़ी अर्थव्यवस्थाओं के इस ग्रुप को क्या कहते हैं? जी ट्वेंटी कहा जाता है। ओके, तो ये आप याद रखेंगे यहाँ से। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम।
हाल ही में नेविगेशन उपग्रह प्रणाली के लिए आईएमओ इंटरनेशनल मेट्रोलॉजी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, इंटरनेशनल मेट्रोलॉजी ऑर्गेनाइजेशन मान्यता पाने वाला चौथा देश निम्न में से कौन बन गया है? देखिए, नेविगेशन उपग्रह प्रणाली के लिए आईएमओ से मान्यता प्राप्त करने वाला चौथा देश बन गया है हमारा प्यारा देश भारत। कौन बन गया है? भारत। ये जो आईएमओ है, इसे क्षेत्रीय स्तर पर, क्षेत्रीय स्तर पर क्या करना है, स्वयं की सैटेलाइट का जो क्षेत्रीय सैटेलाइट है उसका उपयोग करना, ठीक है। तो जो इंटरनेशनल मेट्रो मेट्रोलॉजी ऑर्गेनाइजेशन है, इसने, इससे भारत ने किसके बारे में, I R N S S, इसका फुल फॉर्म क्या होगा, Indian regional navigation satellite system, ठीक है, Indian regional navigation satellite system को हिंद महासागर क्षेत्र में, हिंद महासागर क्षेत्र में संचालित करने की, ये जो हिंद महासागर वाला क्षेत्र है आपके इधर, ठीक है, इस क्षेत्र में संचालित करने के लिए world wide radio navigation system के एक भाग के रूप में मान्यता प्राप्त कर ली है, जो स्वतंत्र क्षेत्रीय नेविगेशन उपग्रह प्रणाली का एक भाग होगा। ओके, तो ये आप याद रखेंगे। अब देखिए, मैंने बोला है आपसे चौथा देश, तो पहले तीन देश कौन से हैं जिनका स्वतंत्र क्षेत्रीय नेविगेशन प्रणाली चल रही है? तो ये है आपका रूस, अमेरिका और चाइना, और चौथा बन गया है हमारा देश भारत, ठीक है। इनका कौन सा है? जीपीएस सिस्टम है जो आपके मोबाइल में उपयोग होता है। इनका ग्लास ग्लासको है, ग्लासनो है, ठीक है। और चाइना का है तो आप चाइना का मैं बता चुकी हूँ कई बार, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि चाइना का जीपीएस सिस्टम किस नाम से जाना जाता है। ओके, और भारत का तो क्या है, Indian regional navigation satellite system, ठीक है। इसको भी हम थोड़ा दूसरा नाम दे रहे हैं, गगन नाम देंगे इसे। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगर आप Studywithneelam चैनल पर पहली बार आए तो फटाफट से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करने के बाद ऑल पर ज़रूर क्लिक करें जिससे सभी वीडियो को नोटिफिकेशन प्राप्त हो। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। विभिन्न प्रकार के मीडिया प्लेटफॉर्म पर जो Social Media है आप वहाँ हमें फॉलो कर सकते हैं। आपको यहाँ पर सभी प्रकार के एमसीक्यूज और इन्फॉर्मेशन प्राप्त होगी। हमारे चैनल के सभी अच्छे जो भी आपको नोटिफिकेशन वगैरह वो सभी यहाँ पर प्राप्त होगा। और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए जो आपकी स्टडी में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन देखते हैं हम। मालाबार नौसैनिक अभ्यास दो चरणों में संपन्न हुआ है। पहला चरण बंगाल की खाड़ी में हुआ था। मालाबार नौसैनिक अभ्यास दूसरा चरण 17 से 20 नवंबर को अरब सागर में हुआ था। Okay, Bharat, America, Japan, Australia Malabar नौसैनिक अभ्यास में ऑस्ट्रेलिया पहली बार शामिल हुआ है। मतलब मालाबार नौसैनिक अभ्यास किन देशों के मध्य होता है? तो भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया के मध्य। जी मैक्स किस किस के मध्य हुआ? तो जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज है। सुरक्षा कवच एक्सरसाइज महाराष्ट्र पुणे पुलिस के मध्य और भारतीय सेना के मध्य हुआ आतंकवादी हमलों को रोकने के लिए। स्लाइनेक्स श्रीलंका इंडिया नेवल एक्सरसाइज है। पासेक्स भारत ऑस्ट्रेलिया अभ्यास है। और कैरेट भारत बंग, सॉरी कैरेट जो अभ्यास था ये बांग्लादेश और अमेरिकी नौसैनिक अभ्यास है। और कल हमने देखा था क्या सिटमैक्स और आज हमने देखा है सिम्बैक्स। ओके, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं Ayurvedic wellness brand Heal. Heal brand के ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया? संजू सैमसंग को बनाया गया है। ये क्रिकेटर है संजू सैमसंग, और जो हील कंपनी है इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा हैदराबाद में। वीजे सैनिटाइजर ब्रांड के ब्रांड एम्बेसडर विराट कोहली बने हैं और विराट कोहली ग्रेट लर्निंग के भी ब्रांड एम्बेसडर हैं। आमिर खान सीएट टायर और फोन पे के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। ये अंबेडकर हो गया, एम्बेसडर होगा। ओके, पेटीएम फर्स्ट गेम के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? सचिन तेंदुलकर बने हैं। साइक्लोन मैन ऑफ इंडिया के नाम से कौन जाने जाते हैं? डॉक्टर एम महापात्रा जाने जाते हैं। मतलब इनके द्वारा जो भी भविष्यवाणी की जाती है वो बिल्कुल सटीक होती है। ठीक है, साइक्लोन्स के बारे में, तूफानों के बारे में, चक्रवातों के बारे में। ठीक है, ये इंडियन मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के अध्यक्ष हैं। कौन? डॉक्टर एम महापात्रा। मैंने कल आपको बताया था वाटर मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? राजेंद्र सिंह को कहा जाता है, जिन्होंने किसका उद्घाटन किया है उत्तराखंड में? मॉस गार्डन का किया है। ठीक है, तो ये भी आप याद रखिएगा। आई सी आई सी आई सी आई बैंक की पहली कार्डलेस ई एम आई सुविधा अपने ग्राहकों के लिए प्रारंभ की है। इसका उपयोग रिटेल स्टोर पर किया जा सकेगा। बिना कार्ड का उपयोग किए ग्राहक PAN card, PAN number, mobile number, OTP के माध्यम से P P O S point of sale machine का उपयोग कर सकेंगे। ओके, कौन से ग्राहक? आईसीआईसीआई बैंक के। कासा करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट अभियान कर्नाटक बैंक के द्वारा प्रारंभ किया गया है। National common mobility debit card भी कर्नाटक बैंक ने लॉन्च किया था। लक्ष्मी विलास बैंक को आरबीआई ने मॉरेटोरियम पीरियड में रखा है जो 30 दिन का होगा। एचडीएफसी बैंक ने मुंह बंद रखो अभियान प्रारंभ किया है। सीवरेज सेप्टिक टैंक की खतरनाक सफाई को रोकने के लिए केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी के द्वारा सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंज को प्रारंभ किया है। कब? विश्व शौचालय दिवस कब मनाया गया था? 19 नवंबर को मनाया गया। देश भर के 243 शहरों में यह अभियान प्रारंभ किया गया है। सफाई मित्र सुरक्षा challenge. ATP association of tennis professional tour का फाइनल किसने जीता है? तो ये डेनियल मेदवेदेव ने जीता है, जो रूस से हैं। ठीक है, अपने करियर का सबसे बड़ा खिताब जीता है डेनियल मेदवेदेव ने और फाइनल में इन्होंने हराया है डोमिनिक थिएम को। ठीक है, तो ये भी आप याद रखिएगा। यूएस ओपन 2020 मेन सिंगल का खिताब डोमिनिक थिएम ने जीता है, जो ऑस्ट्रिया से हैं। सर्बिया के टेनिस प्लेयर नोवाक जोकोविच ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 का खिताब जीता है और स्पेन के टेनिस प्लेयर राफेल नाडाल ने फ्रेंच ओपन 2020 मेन सिंगल का टाइटल जीता है। राफेल नाडाल ने एक हजारवीं जीत प्राप्त करने वाले विश्व के चौथे खिलाड़ी बन गए हैं। यहाँ से एक क्वेश्चन कंफर्मली बनने वाला है, आप देखेंगे, इसे अच्छे से याद रखते जाइएगा। Thanks for watching and take care.